हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ पूरी की रेसिपी। एकदम से अलग रेसिपी है ये। ये पूरी में हम यहाँ पर छोले डालेंगे, छोले के साथ पूरी बनाएंगे। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, तो चलिए बनाते हैं। पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पर उबले हुए छोले और आलू। ये मैंने छोले को पहले ही उबाल लिया है, चार पांच सीटी आने तक ये इनको ठंडा कर लिया है। आलू को भी यहाँ पर छिलका उतार लिया है। इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। आप चाहे तो इन्हें हाथ से मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मिक्सी में ये बड़े अच्छे से हो जाएंगे। इसके साथ डालेंगे हम यहाँ पर धनिया। थोड़ा सा धनिया ऐसे डालने से इसमें अच्छे से पिस जाता है। और ये देखिए हमारा जो मिक्सर है एकदम से रेडी हो गया है। अब इसको हम अलग से एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसमें कोई भी मोटा पीस नहीं रहना चाहिए। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम मिक्सर के जार को धो लेते हैं। हमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, हम ऐसे ही इसमें मसाले ऐड करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ी सी ली है हल्दी, एक चौथाई चम्मच के करीब, ये कलर के लिए ली है। नमक हम यहाँ पर डालेंगे स्वादानुसार, एक चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और थोड़ी सी डालें यहाँ पर चिली फ्लेक्स, और ये थोड़ी सी एक चम्मच के करीब डालेंगे हम यहाँ पर कसूरी मेथी, और दो चम्मच के करीब डालेंगे हम यहाँ पर सूजी। सूजी इससे अच्छा हमारी जो पूरियाँ बनेंगी एकदम से क्रिस्पी बनेंगी। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर आटा ऐड करेंगे। इसके अंदर हम यहाँ पर आटा, गेहूं का आटा लेंगे जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। आटा हमें यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, जितना इसमें डल सकता है। हम पानी का इस्तेमाल इसमें बिल्कुल भी नहीं करेंगे। यहाँ पर हमें थोड़ा-थोड़ा आटा डाल के एकदम से सख्त डो लगा लेना, जिस तरह हम पूरी बनाते हैं थोड़ा सख्त ही डो लगाना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने इसमें लगभग दो कटोरी के करीब यहाँ पर आटा डाला है और यहाँ पर हमारा आटा बनकर तैयार हो गया। अब इसके ऊपर डालेंगे हम थोड़ा सा तेल और इसको हम अच्छे से मसल लेंगे एक मिनट के लिए। तो लीजिए हमारा आटा यहाँ पर बनकर हो गया था और एकदम से बढ़िया आटा बनकर तैयार हो गया है। अब इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। पाँच मिनट बाद इसको चेक करते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं। अब यहाँ पर हमारा आटा एकदम से बढ़िया बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर हम आटे की छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। यहाँ पर ज़्यादा बड़ी लोइयाँ नहीं बनानी हमें आटे की। यहाँ पर एकदम से बिल्कुल नींबू के आकार की लोइयाँ हमें बनानी है और इसी तरह से सारी लोइयाँ हम बना लेंगे। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा लगाएंगे तेल, ताकि ये चिपके नहीं जब हम इसको बेलेंगे। हम चकला है जो उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और इसकी हमें छोटी-छोटी पूरियाँ बना के तैयार कर लेनी है। यहाँ पर देखिए इसी साइज़ की हम सारी पूरियाँ बना लेंगे। लीजिए यहाँ पर हमारी एक पूरी बनकर हो गई है तैयार। और इसके बाद यहाँ पर हम सारी पूरियों की इसी तरह से बना लेंगे। अब यहाँ पर हम फ्राई करने के लिए चलते हैं। तेल को हम यहाँ पर मीडियम टू हाई गर्म करना है और इसी तरह से हमें यहाँ पर पूरियों को डाल देंगे। एकदम से ऊपर आ जाएंगी फटाफट ये। और देखिए एक बढ़िया सी फूल जाएंगी। जब ये पूरियाँ नीचे तेल में जाएंगी हमें ऊपर से थोड़ा सा दबा देना है। और तो इसी तरह से हमारी सारी पूरियाँ एकदम से फूली फूली और बढ़िया बनकर तैयार होंगी। जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करता रहेगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो लीजिए, यहाँ पर हमारी सारी पूरियाँ हो गई हैं बनकर तैयार। एकदम से क्रिस्पी और बढ़िया पूरी बनकर तैयार हुई है। इसमें आपको सारी चीज़ों का टेस्ट मिलेगा। आलू, Chole Puri जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ही करेगा। आप मेरे साथ शेयर कीजिए कमेंट करके कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you, bye.